हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma GK with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। mppsc pre mission की आज हम सत्रहवीं क्लास पढ़ने वाले हैं। प्री मिशन के अंतर्गत मैं जो टॉपिक आपको कराने वाली हूँ वो आप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें से आपको प्रश्न बनना ही बनना है। मध्य प्रदेश खाद्य संरक्षण आयोग का पहला मैं एक भाग बना चुकी हूँ, जिसमें हमने एक से दस प्रश्न तक देखे थे। आज हम एक से ग्यारह से बीस प्रश्न देखेंगे। और मध्य प्रदेश खाद्य संरक्षण आयोग को बीस प्रश्न अगर आपने कर लिए तो इससे संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा आप कर पाओगे। इसके बाद हम नेक्स्ट आयोग के ऑब्जेक्टिव लेंगे। ये ये ऑब्जेक्टिव आप एक से दो बार सुन लीजिएगा, आपको ये अच्छे से याद हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियोस का इन्फॉर्मेशन आप तक मिलता रहे। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे Whatsup group की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से उसमें जुड़ सकते हैं। सेकेंडली बात फ्रेंड्स, हमारी टेस्ट सीरीज़ जो है वो लॉन्च हो चुकी है mppsc की। ये टेस्ट सीरीज़ मैंने प्रैक्टिस पेपर की तरह लॉन्च की है, मतलब आप इसको घर बैठ के अपनी प्रिंट निकाल के अपने से खुद से सॉल्व कीजिए। इससे क्या होगा कि आपको बार बार आप उसको सॉल्व करेंगे, आपको हार्ड कॉपी में मिलेगा या आप सॉफ्ट लेके आप हार्ड निकलवाएंगे तो आपको क्या होगा कि एक जैसे प्रैक्टिस बुक होती है, कोई बुक से हम प्रैक्टिस लगाते वैसा मिल जाएगा। मैंने ये अलग अलग टॉपिक वाइज कवर किए हैं, बहुत सारी बुक्स से, बहुत सारे डाटा से, अलग अलग से मैंने ये टेस्ट बनाए हैं। हंड्रेड टेस्ट बनाए हैं, दस हज़ार प्रश्न हैं ये। इसमें विज्ञान, पर्यावरण, आयोग, सूचना प्रौद्योगिकी, करंट, मध्य प्रदेश करंट, सभी के अलग अलग टॉपिक है। प्लस कुछ टॉप टेस्ट मैंने फ्लैट भी रखे हैं ताकि आप फ्लैट फ्लैट टेस्ट को भी लगा पाओ। तो ये अपने आप में एक बहुत रामबाण सीरीज़ है, आपको इसको प्रैक्टिस सेट भी बोल सकते हो, इसको टेस्ट सीरीज़ भी बोल सकते हो। तो आप इसकी बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है, आप इसको परचेस कर सकते हैं और आप कहीं भी इसको भारत में मंगा भी सकते हैं। अगर आपने हमारे प्रीलिम्स के नोट्स लिए हैं तो इसमें आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपने हमारे प्रीलिम्स के नोट्स नहीं लिए हैं तो आपको इसका पूरा पेमेंट करना पड़ेगा। <clears throat> पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को इनमें से किस प्रकार की शक्तियां प्राप्त हैं? राजस्व न्यायालय की, ग्राम न्यायालय की, सिविल न्यायालय की या फौजदारी न्यायालय की। इन चार में से मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को किस प्रकार की शक्तियां प्राप्त होंगी? तो याद रखिएगा आप, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होंगी। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को किस प्रकार की शक्तियां प्राप्त होंगी? मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य आयोग खाद्य आयोग इनमें से कौन सी शक्ति मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को प्राप्त नहीं है? किसी व्यक्ति को समन करना, मतलब किसी भी व्यक्ति को बुला सकते हैं जहाँ पर मिलावट पाई गई। न्यायालय या कार्यालय से किसी लोक अभिलेख या उसके प्रति की उसके प्रति अपेक्षा करना, उपेक्षा की जगह उपेक्षा कीजिएगा, उपेक्षा करना, शपथ पत्रों पर साक्ष्य ग्रहण करना, जुर्माना ठोकना और सजा देने की शक्ति। देखिए मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग जो खाद्य आयोग है हमारे प्रदेश का, वो आ, किसी भी व्यक्ति का अगर आप उसको लगता है कि ये व्यक्ति खाद्य संबंधित चीज़ों में मिलावट कर रहा है तो वो उसको आ, बुला सकता है। और कोई न्यायालय में कोई इस खाद्य आयोग से संबंधित या खाद्य से संबंधित स्टेट लेवल की कोई जानकारी वो हो, हो तो उससे वो मंगा सकता है। शपथ पत्र जो हैं उनके जो शपथ पत्र उनसे साक्ष्य ग्रहण कर सकता है, लेकिन जुर्माना ठोकने और सज़ा देने की शक्ति न्यायालय को है, ये मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग की शक्ति नहीं है। तो याद रखिएगा, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग को कौन सी शक्ति नहीं है, ना तो वह जुर्माना ठोक सकता है और ना ही वह सज़ा दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के कार्यों के बारे में चर्चा कीजिए कि कौन कौन से मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के कार्य हैं। नंबर एक, पात्र हकदारियों के अतिक्रमण की स्वप्रेरणा या शिकायत पर जांच करना, ये बिल्कुल कर सकता है। जो भी आ, कोई आ, ऐसा दिख रहा है उसको कि किसी ने खाद्य, किसी ने होटल बनाया है या उसका ज़्यादा अतिक्रमण कर लिया है, तो वो अपनी प्रेरणा से वहाँ पे जा सकता है और शिकायत की जांच कर सकता है। जिला शिकायत निवारण अधिकारी के आदेशों के विरुद्ध अपीलों की सुनवाई करना, जो जिला शिकायत निवारण अधिकारी हैं और उनके जो आदेश दिए हैं उन आपको लगता है कि उन्होंने गलत आदेश दिए हैं तो उनके उनके विरुद्ध आप अपीलों की सुनवाई भी कर सकते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के कार्यान्वयन को मॉनिटर करना, ये भी बिल्कुल सही है। प्रदेश स्तर पर मॉनिटरिंग करने का काम राज्य खाद्य आयोग का ही है। अधिनियम के प्रभावी कार्यान्वयन की राज्य सरकार को सलाह देना, जो राज्य खाद्य आयोग अधिनियम है, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग अधिनियम है या खाद्य आयोग अधिनियम, उसके उसका किस तरह से प्रभाव प्रभावी क्रियान्वयन कर सकते हैं, कैसे उसको बढ़ा सकते हैं, इसके लिए राज्य सरकार को सलाह देना। तो ये अगर आपसे पूछे कि इनमें कौन से सही है, एक चार दो दो तीन उपयुक्त चारों, तो ये चारों ही आंसर जो मैंने बताए हैं ये इसके सही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के वर्तमान समय के अध्यक्ष कौन हैं? किशोर खंडेलवाल, स्नेहला उपाध्याय, राजकिशोर स्वाई या दुर्गा दुबे। तो राजकिशोर स्वाई जो हैं मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अध्यक्ष हैं। आपको ऐसे करके याद कर लेना है कि राजकिशोर नाम का एक लड़का है और वो बहुत ज़्यादा खाना खाता है, तो ऐसे याद रखिएगा। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो हमारा राष्ट्रीय खाद्य आयोग है उसके अध्यक्ष कौन है। राष्ट्रीय खाद्य आयोग के अध्यक्ष कौन है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अध्यक्ष कौन है? राजकिशोर स्वाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग का गठन कब हुआ था? 2015 में, 2016 में, 2017 में या 2014 में? तो मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग का गठन हुआ था 2017 में। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग का गठन कब हुआ था? मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग का गठन 2017 में हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के तहत जिला स्तर पर शिकायत निवारण अधिकारी कौन होता है? जो अभी हम ऊपर पढ़ रहे थे, शिकायत निवारण अधिकारी के विरुद्ध भी अपील कर सकता है आयोग, तो इनमें से कौन होता है शिकायत निवारण अधिकारी मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग जिला स्तर पर? तो प्रथम श्रेणी न्यायाधीश, उप जिला दंडाधिकारी, विशेष न्यायाधीश या जिला दंडाधिकारी। तो जो जिला स्तर पर शिकायत निवारण अधिकारी होता है वो होता है जिला दंडाधिकारी। कौन होता है? जिला दंडाधिकारी शिकायत निवारण अधिकारी होता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के वार्षिक प्रतिवेदन को विधानसभा के पटल पर कौन रखता है? मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग अब रिपोर्ट देता है, अपना सालाना रिपोर्ट देगा, तो वो सालाना जो रिपोर्ट देगा वो आयोग किसको देगा? विधानसभा अध्यक्ष को देगा, मध्य प्रदेश खाद्य आयोग के अध्यक्ष को देगा, राज्यपाल को देगा या राज्य सरकार को देगा? तो राज्य खाद्य आयोग जो भी साल भर की रिपोर्ट बनाता है, जो भी उसने चेकिंग की, जो भी उसने, जो भी उसके सामने मामला आया, तो जो भी हर चीज़ की वो रिपोर्ट बना के देगा साल भर की, तो वो किसको सौंपेगा? तो राज्य सरकार को सौंपता है। तो मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग वार्षिक प्रतिवेदन को कहाँ पे सौंपता है? राज्य सरकार को। इसकी वीडियो की जो पीडीएफ है आपको हमारे प्रीलिम्स के पेड ग्रुप में मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको ले सकते हैं। हमारी टेस्ट सीरीज़ में ये सभी ऑब्जेक्टिव आपको मिल जाएंगे। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अंतर्गत कितने स्तर पर सतर्कता समितियों का गठन किया है? जो मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग में एक सतर्कता समितियों को कितने स्तर पर किया गया है? दो, तीन, चार या पाँच? तो चार स्तर पर, चार स्तर पर सतर्कता समितियों का गठन किया। मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अंतर्गत चार स्तर पर सतर्कता समितियों का गठन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य ग्राम खाद्य उद्योग के अंतर्गत खाद्य संरक्षण अधिनियम के प्रावधानों एवं टीपीडीएस के पारदर्शी एवं प्रभावी कार्यान्वयन के लिए सतर्कता समितियों के गठन का प्रावधान कहाँ पे किया गया है? राज्य स्तर पर, जिला स्तर पर, विखंड स्तर पर या उचित मूल्य दुकानों पर? तो देखिए ये जो सतर्कता समिति होंगी ये सभी जगह पे होंगी, राज्य स्तर पर भी होगा, जिला स्तर पर भी होगा, विकासखंड स्तर पर भी होगा और उचित मूल्य दुकान स्तर पर होगा। तो ये चारों स्तर पर ही सतर्कता समिति का गठन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अंतर्गत राज्य सतर्कता समिति का अध्यक्ष कौन होगा? अगर राज्य स्तर पे होगी तो राज्य स्तर पे अध्यक्ष कौन होगा? प्रमुख सचिव खाद्य नागरिक नागरिक आपूर्ति विभाग, मंत्री खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग, मुख्यमंत्री, कोई नहीं। तो जो खाद्य और नागरिक आपूर्ति मंत्री रहेगा वो मध्य प्रदेश राज्य सतर्कता समिति का अध्यक्ष रहेगा। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बताना है कि हमारे जो मध्य प्रदेश के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग के मंत्री कौन हैं, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकता है। एक नेक्स्ट।
एक नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी जिसमें आपको मैं संवैधानिक और सांविधिक ये दोनों क्या कौन कौन सी संस्थाएँ होती हैं जितना हमारे में आयोग दिया है प्रीलिम्स में, तो उसमें मैं आपको डिफरेंस बता दूंगी, ताकि आपको एग्जाम में अगर कुछ ये ऐसा आता है कि कौन सी सांविधिक है कौन सी संवैधानिक है। वैसे मैं एक बार बता चुकी हूँ आपको कि संवैधानिक जो संविधान में किसी अनुच्छेद में जिसका वर्णन हो, फिर भी मैं एक डिटेल वीडियो इसके लिए लेके आऊँगी कि सांविधिक क्या होता है, संवैधानिक क्या होता है, तो आप ज़्यादा अच्छे से उसको समझ पाएंगे। तो ये याद रखिएगा, मध्य प्रदेश राज्य खाद्य आयोग के अंतर्गत राज्य स्तरीय सतर्कता समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो मंत्री खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग इसके अध्यक्ष होते हैं। कौन है ये वर्तमान में, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। फ्रेंड ये हमारी टेस्ट सीरीज़ है जिसके बारे में बता रही थी आपको, दस हज़ार वस्तुनिष्ठ आपको मिलेंगे, ये सभी टॉपिक के टेस्ट इसमें रहेंगे, आप देख सकते हैं। पुरस्कार सम्मान का अलग रहेगा, विविध के अलग रहेंगे, कल्याणकारी योजनाएं और खेल कूद, स्पोर्ट्स, संविधान सबका अलग अलग रहेगा। इस प्रकार के वस्तुनिष्ठ प्रश्न आप पे हंड्रेड पहुंचेंगे, तीन भाग में रहेंगे। एक फाइल में आपको एक से चालीस रहेगा, दूसरी में आपको इकतालीस से सत्तर रहेगा और तीसरी में इकहत्तर से आपका सौ रहेगा। ये मेरे मध्य प्रदेश इतिहास की ई बुक है जिसकी प्राइस ओनली सत्तर रुपये है। सत्तर रुपये में आपको पूरा इतिहास की ई बुक मिल जाएगी। ये मैंने मेरे प्रीलिम्स और मेंस और टेस्ट सीरीज़ सभी का पैकेज है। इसमें सिक्सटी वन बुकलेट अगर प्री प्लस मेंस की अगर आप प्री की टेस्ट सीरीज़ मंगाते हैं तो तीन फाइल आपकी उसकी हो जाएंगी, तो टोटल आपकी सिक्सटी फोर बुकलेट आप तक पहुँचेंगी, तो आप ये मंगा सकते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Whatsup group का लिंक है तो आप वहाँ से जुड़ सकते हैं। Okay friends, thank you.